हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं Abhishek Mishra, team CLC chemistry faculty. Nomenclature isomerism कराने के बाद अब अपने स्टार्ट करेंगे जीओसी। इसमें भी सेम 75 क्वेश्चन है। इसकी भी कोशिश यही की जाएगी कि क्वेश्चन के साथ साथ आपका रिवीजन इर्द गिर्द उसके होता रहे, ठीक है ना। जीओसी ये केमिस्ट्री का दिल है मान लीजिए, तो इससे क्वेश्चन आने की संभावना अधिक होती है, कभी तीन कभी चार इससे क्वेश्चन आ जाते हैं। तो पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। The state of hybridization of the carbon 135, ये कोई स्ट्रक्चर दे रखा है और इसमें 135 नंबर कार्बन के हाइब्रिडेशन बताने हैं, ठीक है। तो इसको पहले आराम से लिखिए सी एच, एक बार इसकी थ्योरी बता देते हैं। हाइब्रिडेशन आप S P one P two P three D one से कहाँ तक डी फाइव और एफ वन से कहाँ तक एफ सेवन, ठीक है। सिंगल बॉन्ड हो, डबल बॉन्ड हो, ट्रिपल बॉन्ड हो, लोन पेयर हो, सबको एक ही ऑर्बिटल देना है। जैसे मान लीजिए सपोज कीजिए ये है C H three C H double bond C H two, ठीक है। तो इसको ओपन करेंगे अपने C H H H C H double bond C H H. अब चाहे सिंगल हो चाहे डबल हो, इसी सीक्वेंस में आपको चलना है। जैसे इसका हाइब्रिडेशन है तो S P one P two P three, इसका हाइब्रिडेशन क्या होगा एस पी थ्री। ये है, इसको भी एक ही देंगे S P one P two, इसका हाइब्रिडेशन क्या हो गया एस पी टू, इसका S P one P two. बात समझ गए। अब अपने मूल क्वेश्चन पे आते हैं। ये हमारा स्ट्रक्चर है, इसको ओपन कर लो, C H H H C H double bond C H C H H C triple bond C H. Question शानदार तब होता है जब इसमें नंबरिंग भी ना दे, दे रखी होती। तो double bond triple bond same number पे नहीं है, तो नंबरिंग हम ऑटोमेटिक कहाँ से करते हैं, ट्रिपल बॉन्ड से। तो अब इसका हमें क्या, उसमें तो नंबर दे दिया तो क्वेश्चन आसान हो गया है। वन थ्री फाइव, वन नंबर का हाइब्रिडेशन एस पी, ठीक है। वन टू थ्री नंबर का S P one P two P three, ये हो गया एस पी थ्री। और कौन सा कह रहा है, फाइव नंबर, फाइव नंबर ये है S P one P two, तो आंसर क्या हुआ? S P, S P three, S P two. कौन सा आंसर हुआ? फोर्थ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। बेसिक स्ट्रेंथ, यौगिक की क्षारीयता का क्रम बताना है इसमें। तो इसमें तो सबसे अच्छा काम यह है कि आप इसमें H डाल दो, एसिड बना दो, जो एसिड होगा उसका कॉन्जुगेट क्या होगा? वीक होगा, वीक बेस होगा। तो ठीक है, इसमें अपने H डाला तो C S three C H two, ठीक है, इसमें H डाला C H two double bond C H two, और इसमें डाला H तो S C triple bond C H. Strong acid का कॉन्जुगेट क्या होता है? Weak base. तो इसमें sp है हाइब्रिडेशन, इसमें sp2 है, और इसमें क्या है? sp3 है, sp3 है ना। तो स्ट्रॉन्ग एसिड कौन सा? S character, percentage of S character directly proportional to minus I, directly proportional to acidity, ठीक है ना। तो एस करेक्टर बढ़ेगा तो एसिडिटी क्या होगी? बढ़ेगी। तो कौन सा अधिक एसिडिक होगा? एसिडिक का जो ऑर्डर होगा वो होगा ये। तो स्ट्रॉन्ग एसिड का कॉन्जुगेट क्या होगा? ये वीक बेस हो जाएगा। तो बेसिसिटी का जो ऑर्डर होगा सबसे अधिक कौन होगा? फर्स्ट, फिर सेकंड, फिर थर्ड। तो कौन सा आंसर? सेकंड। ठीक है, next question, the stability of carbanion in the following. ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहां सब पे निगेटिव चार्ज दे रखा है। मोर इलेक्ट्रो, एक गोल्डन रूल आप ध्यान रखना, मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम पे अगर निगेटिव चार्ज होगा तो कंपाउंड क्या होगा? मोर स्टेबल। ठीक है, अब जो माइनस आई का ऑर्डर होता है, triple bond, double bond, single bond, ये है। अब यहां इसका हाइब्रिडेशन sp है, तो मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम है, तो मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम पे निगेटिव चार्ज कंपाउंड की स्टेबिलिटी को क्या करता है? बढ़ाता है। ठीक है ना, तो सबसे अधिक हो गया फर्स्ट। अब बारी आती है इसमें डबल बॉन्ड है दोनों में, लेकिन इसका क्या होता है? माइनस आई इफेक्ट इससे अधिक होगा, तो फर्स्ट के बाद क्या हो गया? सेकंड, फिर थर्ड, फिर फोर्थ। कौन सा आंसर है? थर्ड। तो इसमें आपको ध्यान ये रखना है, ये गोल्डन रूल है, कई बार आपके एग्जाम में कहीं ना कहीं आएगा, मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम पे निगेटिव चार्ज कंपाउंड की स्टेबिलिटी को बढ़ाता है। ठीक है, next question, निम्नलिखित संरचना में कुल पाई आबंध इलेक्ट्रॉन की संख्या, पाई बॉन्ड पूछ रहा है। पाई बॉन्ड के बारे में कॉन्सेप्ट आपको पता है, one single bond equal to one sigma, one double bond equal to one sigma plus one pi, one triple bond one sigma two pi. इस टाइप में क्वेश्चन भी PMT में पिछले सात आठ सालों में दो बार पूछ चुका है ये। तो यहाँ डबल बॉन्ड देखिए कितने हैं, one double bond equal to एक डबल बॉन्ड, इसमें इलेक्ट्रॉन पूछा है तो वन डबल बॉन्ड यहां लिख लो, वन डबल बॉन्ड, इसमें इलेक्ट्रॉन है टू पाई इलेक्ट्रॉन हो, वन निगेटिव चार्ज, ये भी क्या हो गया two pi electron, positive charge zero pi electron. ठीक है, सिंपल सी बात करें अगर इसकी, सिंपल अगर ये बात करें हम, इसमें पूछे पाई इलेक्ट्रॉन कितने हैं तो two four six pi electron. इसी प्रकार इसमें पूछे two two four pi electron. अब अपने क्वेश्चन पे आते हैं। इसमें सिंपल डबल बॉन्ड दे रखा है, एक डबल बॉन्ड में two two four two six two eight, कितने पाई इलेक्ट्रॉन होंगे? एट। सिंपल सा क्वेश्चन है। Next, hyper conjugation. Hyper conjugation generally medical oriented बात करें तो हाइपर कॉन्जुगेशन, वैसे हाइपर कॉन्जुगेशन बहुत कॉम्प्लिकेटेड मैटर है, लेकिन नॉर्मली आप कंपटीशन PMT के लिए आप ध्यान रखो, डबल बॉन्ड के ठीक बगल में कार्बन के पास हाइड्रोजन हो, प्लस चार्ज के ठीक बगल में कार्बन के पास हाइड्रोजन हो और फ्री रेडिकल के ठीक बगल में कार्बन के पास हाइड्रोजन हो तो वो हाइपर कॉन्जुगेशन शो करता है। बशर्ते इतना ध्यान रखना कि sp2 hybridise carbon के बगल में sp2 नहीं होना चाहिए। क्या कहा हमने? sp2 hybridise carbon के बगल में sp2 नहीं होना चाहिए। जैसे इस क्वेश्चन की बात करें तो ये फ्री रेडिकल है, ये sp2 है, इसके ठीक बगल में कार्बन के पास हाइड्रोजन नहीं है, इधर भी कार्बन के पास हाइड्रोजन नहीं है। लेकिन कोई बच्चा कहे कि सर मान लीजिए हमने इसको sp2 माना तो इसके बगल में तो कार्बन के पास हाइड्रोजन है, लेकिन ये क्या हो जाएगा, ये भी क्या है sp2, इसीलिए ये हाइपर कॉन्जुगेशन शो नहीं करेगा। ठीक है, तो ये हाइपर कॉन्जुगेशन शो नहीं करेगा। सेम बात इसके साथ भी है, डबल बॉन्ड, ये भी हाइपर कॉन्जुगेशन शो नहीं करेगा। ये है। अब यहां एक थो, थोड़ी सी थ्योरी बताना चाहेंगे अपने, Brett rule, B ब्रेट रूल। ब्रेट ने कहा था कि ब्रिज कार्बन पर प्लस चार्ज या डबल बॉन्ड पॉसिबल नहीं है, मतलब bridge carbon planar structure show नहीं करता। अब ब्रिज कार्बन कौन सा होगा? ये है, ये है ब्रिज कार्बन, ये है ब्रिज कार्बन। ठीक है, बच्चों में एक बार कंफ्यूजन होता है कि सर ब्रिज कार्बन कौन सा है। बेटा जब बाई साइक्लो का नाम आप लिखते हो ना, और जिसमें जैसे मान लो आपने लिखा टू टू जीरो, तो इसमें ब्रिज नहीं है। अगर ऐसा करोगे टू टू वन, इसमें ब्रिज है, तो उसी टाइप का है। तो यहाँ पे ना तो प्लस चार्ज हो सकता है और ना ही यहाँ पे डबल बॉन्ड हो सकता है। यही काम, ना यहाँ प्लस चार्ज हो सकता है ना यहाँ पे डबल बॉन्ड हो सकता है। ठीक है, तो अपने मूल क्वेश्चन पे आते हैं। अब यहाँ है, इसकी बात करें, ये तो शो नहीं करेगा, आपने कह दिया ये शो नहीं करेगा, वही एस पी टू के। इधर देखो, यहां से तो एच का ट्रांसफर नहीं कर सकते। अगर इसी क्वेश्चन में ऐसे होता, इसी क्वेश्चन में ऐसे होता, तो ये हाइपर कॉन्जुगेशन शो नहीं करता, क्योंकि इधर से हम निकाल ही नहीं सकते। और लेकिन यहाँ पे क्या है, एक एच है, तो यहाँ से एच का ट्रांसफर हो जाएगा, ये एच का नहीं होगा, इसलिए कौन सा शो करेगा, ओनली थर्ड, ये हाइपर कॉन्जुगेशन शो करेगा। ठीक है, तो मेन मोटा मोटी कार्यक्रम ये है भैया कि plus charge double bond free radical के ठीक बगल में कार्बन पास हाइड्रोजन हो, ब्रेट रूल को आपको ध्यान से देखना है, लेकिन sp2 के बगल में sp2 नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी PMT का आया हुआ क्वेश्चन है। इसमें पूछ रहा है इस कार्बन का हाइब्रिडेशन। इसमें भी थोड़ी सी आप थ्योरी ध्यान रखना। डबल सिंगल माइनस चार्ज हो तो निगेटिव चार्ज को हम, अगर जो ऐसा है डबल सिंगल माइनस, तो इसे हाइब्रिडेशन में काउंट नहीं करते हैं, लेकिन ऐसा है तो इसे हाइब्रिडेशन में काउंट करेंगे निगेटिव चार्ज को। अब यहां बात है सिंपल सी, तो हमने कहा निगेटिव चार्ज और ट्रिपल बॉन्ड सबको एक ही ऑर्बिटल दोगे, तो एस और ये पी, तो इसका हाइब्रिडेशन क्या हो जाएगा, एस पी। ठीक है, नेक्स्ट, निम्न में से किस अणु में सभी परमाणु समतलीय हैं? ठीक है, तो ये तो हाइब्रिडेशन इनके क्या है सबके sp3 हैं, इसमें sp2 है, ये sp3 है। बच्चों में कंफ्यूजन सेकंड और फोर्थ में आता है कि सर यहाँ भी तो sp2 है और आपने कहा था कि जो उससे डायरेक्ट अटैच होगा वो भी तो सब प्लेनर होंगे, लेकिन यहाँ जब ये ट्रिपल बॉन्ड एन होगा तो ये तो आपके प्लेन में आ जाएगा लेकिन एन नहीं आएगा, इसलिए फोर्थ आंसर नहीं होगा। और ये तो sp3 है, यहाँ देखो सभी sp2 है, तो इसमें सभी परमाणु क्या होंगे, समतल में होंगे। ठीक है, बात पल्ले पड़ी। नेक्स्ट, इसमें पूछा है स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड। इसमें स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड देखने के लिए सबसे सिंपल से बात है, आप क्या देख लो, माइनस आई। आपको एक पता होगा जो एनसीईआरटी की एक बात लिख दे रहे हैं, R S O three H है, आर सी ओ एच है, फिनॉल है, एल्कोहल है और एल्काइन। ये हमने जानबूझ के लिखा एनसीईआरटी, इसको फॉलो करना आपको। अब इसमें एल्काइन है, ये सिंपल बेंजीन है, ये एल्केन है, ये एल्कोहल है, ठीक है ना। तो सबसे अधिक स्ट्रॉन्ग माइनस आई इफेक्ट किसमें होगा, इसमें। तो स्ट्रॉन्ग एसिड कौन सा होगा, मेथेनॉल। ठीक, अगला क्वेश्चन, पहले आप क्वेश्चन को पहले देखो क्या है, फिर अपने खुद करने की कोशिश करो बेटा। अपना मकसद ये है कि रिवीजन हो जाए आपका। तो आप पहले क्वेश्चन देख लिया, दो मिनट ऐसे पॉज कर लिया कि वह अणु बताइए जिसमें केवल एक पाई बंध है, select the molecule which has only one pi bond. देख लिया क्वेश्चन, खुद ही एक बार प्रयास किया, फिर तब अपने को देखो। तो वन पाई बॉन्ड, आपने कहा one single bond one sigma, double bond one sigma one pi, triple bond one sigma two pi. और इस क्वेश्चनों को ये ध्यान रखना है कि ऐसे क्वेश्चन आते हैं, एक दो चार ऐसे आएंगे सिंपल, जिसको आप जल्दी गिनने में गलती ना करो। तो इसमें ट्रिपल बॉन्ड है, कितने पाई बॉन्ड होंगे, टू। इसमें कितने पाई बॉन्ड है, वन। इसमें इसको आराम से खोल लेना है, इसमें जल्दीबाजी नहीं करना है। C H C double bond O H, C H three C H double bond C H C O O H, एक दो, इसमें भी कितने हैं, टू, इसमें भी टू। तो इसे पूछा है केवल एक पाई बंध किसमें है, थर्ड। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट में इसमें सिंपल क्या पूछा आपका, माइनस आई इफेक्ट। क्या पूछा है, माइनस आई इफेक्ट।
तो माइनस आई का ऑर्डर एक बार याद दिला दे रहे हैं। N R three plus S R two plus N S three plus N O two C N C H O C O H fluorine chlorine bromine iodine O R O S triple bond double bond single bond H. Hydrogen को शून्य प्रेरण प्रभाव कहते हैं। अब इसमें एक बात आपको ध्यान रखनी है, ये क्लासेस जो अपने बार बार कहते हैं, अगर एन आर टू प्लस है, एन आर थ्री प्लस है, अगर वहां से प्लस हटा दिया आपने तो वो कहाँ आ जाएगा, ओ आर के बाद में, ठीक है। तो ये जिस साल आया था क्वेश्चन अपने हूबहू मॉड्यूल में क्वेश्चन था, F O R N R two, कौन सा आंसर होगा, थर्ड, ठीक है। तो ये अपने सिंपल मॉड्यूल क्वेश्चन था। नेक्स्ट, निम्न में कौन इलेक्ट्रॉन्स नहीं नहीं है। एक हल्की सी थ्योरी यहाँ पे ध्यान रखना, जनरली पॉजिटिव चार्ज वाले इलेक्ट्रोफाइल होते हैं, लेकिन Na plus हो, एस थ्री ओ प्लस हो, ये इलेक्ट्रोफाइल नहीं होते हैं। तो इसमें यहाँ पे एन ओ टू प्लस कर लो, ठीक है। इसमें निम्न में कौन सा एक इलेक्ट्रोफाइल नहीं है, तो कौन सा नहीं है, Na plus, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी PMT में आया क्वेश्चन है। Correct order of strength of carboxylic acid. अब देखो यहाँ पे भी सी ओ एच है, यहाँ पे भी सी ओ एच है, यहाँ पे भी सी ओ एच है। फिर एक बात बता दें, अच्छे लेवल के बच्चों को एक कंफ्यूजन आता है कि सब सर ओ कब प्लस एम की तरह काम करेगा। यहाँ कई बच्चे प्लस एम लगा देते हैं, प्लस एम नहीं लगाना है। आप ओ कब प्लस एम की तरह काम करेगा, कब माइनस आई। अगर यही मामला ऐसे होता और यहां कुछ होता सी ओ एच वगैरह जो भी है, अब डबल सिंगल लोन पेयर, यहां तो क्या करेगा प्लस एम, लेकिन यही बात ऐसे हो गई। इस क्वेश्चन को मैं ध्यान है, जो एफएमसी का टॉपर था, एक साल उसने पूरे साल चार ही पांच डाउट पूछे थे, उसमें से ये एक डाउट पूछा था उसने कि सर कब आप ओ को प्लस एम में लेते हो, कब माइनस आई। तो ध्यान से देख लो, जब ये डबल से अटैच है तब तो हो गया प्लस एम, और यहां बात करें तो ये किसकी तरह बिहेव करेगा, माइनस आई। बात समझ गए? तो अपने क्वेश्चन पे आते हैं मैं मूल। यहां तो सी ओ एच लगे हुए हैं सब में, कोई एक्स्ट्रा नहीं। यहां क्या लगा है, यहां क्या होगा, प्लस एम की माइनस आई, बिल्कुल सही, माइनस आई। यहां क्या है, माइनस आई। और माइनस आई किस पर डिपेंड करता है, माइनस आई किस पर डिपेंड करता है, डिस्टेंस पे। जितना पास होगा माइनस आई उतना अच्छा होगा और एसिडिटी उतनी ही अच्छी हो जाएगी। तो सबसे अधिक एसिडिक होगा सेकंड, फिर थर्ड और फिर फर्स्ट। इसमें तो कुछ है ही नहीं, तो second third first. Question option कौन सा हुआ, थर्ड। क्लियर।
Next, increasing order of stability, simple सा क्वेश्चन है। कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी, कार्बेनाइन की स्टेबिलिटी, ऐसे मैटर पूछे जाते हैं। कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी अगर डांसिंग रेजोनेंस और ट्रोपोलियम कार्बोकैटायन इक्विवेलेंट रेजोनेंस को छोड़ दिया जाए तो नॉर्मली आप देखना है पहले रेजोनेंस फिर हाइपर कॉन्जुगेशन। <clears throat> ठीक है, जैसे ये है, अब इसमें किसी में रेजोनेंस नहीं दिख रहा तो इसमें आप क्या गिन लो, अल्फा एच। तो इसमें अल्फा एच कितने होंगे, इसको आराम से खोल लेना, कोई जल्दीबाजी नहीं है भाई। C S two, C S three, C S three, C S three, तीन तीन छः दो आठ, कितने अल्फा हाइड्रोजन होंगे, एट। इसको भी ऐसे खोल लिया तो तीन तीन छः, इसमें नाइन, इसमें थ्री, इसमें जीरो। ठीक है, अब सबसे अधिक पहले रेजोनेंस, रेजोनेंस इसमें कहीं है नहीं, फिर क्या देखोगे आप, हाइपर कॉन्जुगेशन। तो जितना अधिक अल्फा एच होगा हाइपर कॉन्जुगेटिंग स्ट्रक्चर उतने अधिक बनेंगे। तो सबसे अधिक हो गया बी, फिर ए, फिर सी, फिर डी, फिर ई। तो B A C D E किसमें है, ये है फर्स्ट ऑप्शन। बोलो बेटा सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें आपको बहुत सिंपल सी बात है, इसमें पूछा है आपका CC bond length in benzene. RPMT जब होता था तो हर अल्टरनेट ईयर ये क्वेश्चन आता था। तो आप, ये है बेंजीन। कई बच्चे मान लीजिए कि कई कहते हैं कि हमें डाटा याद नहीं रहता सर, तो यहाँ याद रखने की भी आवश्यकता नहीं है, ऐसे कोई आपसे कॉन्सेप्चुअल बात कर रहा है। सीसी बॉन्ड लेंथ कितनी हुई, 1.54, और सी डबल बॉन्ड सी कितनी हुई, 1.34। बोलो सही है, सही है ना। अब बात यह है कि ये है डबल बॉन्ड, ये है सिंगल बॉन्ड, और ये किसमें है, रेजोनेंस में। और जब रेजोनेंस में होगा तो सिंगल बॉन्ड डबल में, डबल बॉन्ड सिंगल में, ये घूमता रहेगा। तो सिंगल बॉन्ड 1.54, डबल बॉन्ड 1.34। तो हम मान लीजिए हमें डाटा याद नहीं तो हम एग्जैक्ट ना बता के इतना जरूर कह सकते हैं कि इसमें 1.34 1.54 के बीच कोई होगा। वैसे याद रखो तो अच्छी बात है, लेकिन इतना तो एग्जैक्ट बता सकते हैं 1.34, तो 1.54 हो नहीं सकता, 1.34 हो नहीं सकता, उसके बीच में कौन सा है 1.39 एंगस्ट्रॉम। और ये बहन जी याद भी रहता है बच्चों को, ना भी याद रहे तो इस चीज से आपको बताना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, वही बात है, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे अधिक स्थायी यौगिक है? ठीक है, तो आप इसमें देखो रेजोनेंस, इसमें भी सिंपल रेजोनेंस, इसमें रेजोनेंस, इसमें रेजोनेंस नहीं है। अब इससे भी अधिक एक स्टेबल हो सकता है। हम क्या, हमने कहा ना अपना मकसद है कि रिवीजन करना, इससे भी अधिक एक स्टेबल हो सकता है, वो कौन सा है? ट्रोपोलियम कार्बोकेटायन। और इससे भी अधिक स्टेबल एक हो सकता है, कौन सा? ध्यान है, डांसिंग रेजोनेंस की बात कर रहे थे ना, वो है। लेकिन हमें तो इसमें सिंपल है, क्योंकि अपना मकसद इस समय बच्चों को PMT ओरिएंटेड बात करना है, उलझाना नहीं है। बच्चे कॉन्फिडेंस में रहें, कभी भी एग्जाम हो, चाहे जो टाइम दे रखा हो उससे हो, चाहे उससे आगे हो, जब भी हो, तो आप नॉर्मल चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी, इसलिए तो इस पे क्वेश्चन पे आ जाते हैं। इसमें तो सिंपल क्या है, सी प्लस रेजोनेंस, इसमें सी एच प्लस, इसमें देखो सी और ये है सी एच टू प्लस, सही है। प्लस डबल बॉन्ड के साथ रेजोनेंस में है, प्लस डबल बॉन्ड के, इसमें प्लस है रेजोनेंस में नहीं है, इसमें है, तो सबसे अधिक होगा फर्स्ट, फिर सेकंड, फिर फोर, फिर थर्ड। लेकिन हमें ऑर्डर नहीं पूछा है, हमें तो क्या पूछा है, क्या पूछा है, कौन सबसे अधिक स्टेबल है, तो कौन सा होगा, फर्स्ट। ठीक है, नेक्स्ट, निम्नलिखित यौगिक में सब कौन कार्बोरेटाइन सबसे कम स्थायी है? ठीक है, कार्बोरेटाइन की स्थायित्व देखने के लिए रेजोनेंस फर्स्ट, एक दो बार मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम है, निगेटिव चार्ज वो अलग की बात है, इक्विवेलेंट रेजोनेंस अलग की बात है। सबसे पहले रेजोनेंस, फिर जैसे जैसे प्लस आई इफेक्ट बढ़ता जाएगा स्टेबिलिटी कार्बोरेटाइन की क्या होगी, कम होती जाएगी। ठीक है, तो इसमें <clears throat> तो मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम पे निगेटिव चार्ज है, स्टेबिलिटी अधिक होगी, और इसमें रेजोनेंस है, ये more electronegative atom, electronegative atom has negative charge, तो इसकी स्टेबिलिटी तो अधिक होती है। अब इसमें और इसमें, तो इसमें प्लस आई एक, इसमें plus I three, three C H three group लगे, तो प्लस आई इफेक्ट बढ़ेगा, तो स्टेबिलिटी क्या होगी, कम होगी। हमसे ही पूछा है सबसे कम स्टेबल फोर, मतलब स्टेबिलिटी का ऑर्डर है one degree, two degree, three degree, अगर सिंपल इंडक्टिव इफेक्ट बात हो तो। नेक्स्ट, फिर से बहुत सा सिंपल, लेकिन आने वाले क्वेश्चन है, इसमें थोड़ा बहुत एक रेजोनेंस डाल के भी दे सकता है, सिंपल हाइपर कॉन्जुगेशन। सबसे कम स्थायी मुक्त मूलक, आप आराम से इसमें हमने कहा ना हाइपर कॉन्जुगेशन, तो फ्री रेडिकल डबल बॉन्ड या प्लस चार्ज के ठीक बगल में कार्बन पास हाइड्रोजन, तो इसमें अल्फा एच कितने हैं, थ्री, इसमें अल्फा एच टू, इसमें अल्फा एच सिक्स, इसमें जीरो, तो सबसे कम स्टेबल कौन सा होगा, फोर। जितना अधिक अल्फा एच होगा स्टेबिलिटी उतनी ही अधिक होगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, कार्बोनियम की ज्यामिति, कार्बोकैटायन की बात कर रहा है, कार्बोनियम कार्बोकैटायन, तो आप सिंपल स्ट्रक्चर के लिए आप कार्बोकैटायन लिख लो कोई, सही है, इसका हाइब्रिडेशन निकाल लो, क्या होगा, S P one P two, S P two, S P two hybridise होता है, अगर जो एक्सेप्शनल बात ना हो तो एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन में स्ट्रक्चर क्या होता है, प्लेनर, तो आंसर क्या हो जाएगा, प्लेनर। नेक्स्ट, हम्म, निम्नलिखित कार्बोकैटायन संबंधित स्थायित्व का क्रम, स्टेबिलिटी का ऑर्डर बताना है इसमें। अब इसमें तो अल्फा एच जीरो है, इसमें अल्फा एच कितना है, थ्री, और ये लोन पेयर के बगल में क्या है, पॉजिटिव चार्ज, बीबी क्या, बैक बॉन्डिंग, तो यहां क्या आ गई, BB back bonding. Back bonding hyper conjugation से अधिक स्टेबल होता है। बैक बॉन्डिंग यहाँ मतलब अब बैक बॉन्डिंग नॉर्मल बेटा, अगर जो कई बच्चे के सर हमें बैक बॉन्डिंग आती नहीं, क्या होता है, लोन पेयर के बगल में पॉजिटिव चार्ज, ठीक है, तो सबसे अधिक स्टेबल हो जाएगा थर्ड, फिर सेकंड, फिर फर्स्ट, तो आंसर कौन सा होगा, फर्स्ट। ठीक है ना, हमने क्या देखा इसमें, तीन ऑप्शन दे रखे, ऐसे आने क्वेश्चन, इसी पे आपको फोकस करना है। आपको हाइपर कॉन्जुगेशन देखा, फिर यहां क्या देख लिया, बैक बॉन्डिंग, बैक बॉन्डिंग अधिक स्टेबल हो गई। ठीक है, नेक्स्ट, फिर शानदार क्वेश्चन, हमने आपसे कहा कार्बन आयन की स्टेबिलिटी के लिए रेजोनेंस देखिए। बार बार चीजों को, इसी चीज को फोकस करो बेटा, ज्यादा उल्टा सीधा कार्यक्रम कोई नहीं करने हैं। बहुत सारे साल साल भर अपने बहुत सारे ज्ञान देते हैं, वो तो ज्ञान आपके पास ही है। लास्ट स्टूडेंट में जो बात चल रही है उसकी बात करो। तो आपको क्या देखना है, सबसे पहले रेजोनेंस। लेकिन आप उस ऑप्शन में एक चीज गौर करना कि कहीं कोई बैक बॉन्डिंग वगैरह की बात तो नहीं कर दी, कोई इक्विवेलेंट रेजोनेंस की बात तो नहीं कर दी, तो खट से उसे पहले टिका देना। बात पकड़ रहे हो? तो इसमें तो है सिंपल तीन प्लस आई, थ्री प्लस आई है, ठीक है। और इसमें क्या आ गई, बीबी, बैक बॉन्डिंग आ गई। इसमें क्या है, टू प्लस आई, ठीक है ना। और इसमें क्या आ गया, रेजोनेंस। तीनों चीजें मैं लिख दी। तो एक नॉर्मल लेवल का बच्चा तो resonance one degree, two degree, three degree carbon ion की स्टेबिलिटी। रेजोनेंस से पहले अगर जो उसमें ऑप्शन में ध्यान से देखना कोई इक्विवेलेंट रेजोनेंस की बात तो नहीं करी, बैक बॉन्डिंग कोई बात तो नहीं की, तो आप उसको ध्यान रखना है। तो बैक बॉन्डिंग है इसमें, किसमें है, सी सी एल थ्री माइनस, तो सबसे अधिक हो गया सी सी एल थ्री माइनस। फिर किसकी बारी आएगी भाई, रेजोनेंस। रेजोनेंस, रेजोनेंस किसमें है, सी एस टू। रेजोनेंस किसमें है, सी एस टू माइनस में, बेंजीन सी एस टू माइनस में। और फिर हम क्या देख लेंगे, one degree, two degree, three degree. तो ये ऑप्शन कौन सा है, थर्ड। बोलो बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। शानदार क्वेश्चन था। निम्न में कौन सा एक इलेक्ट्रॉन्स नहीं है, तो एक ही इलेक्ट्रॉन्स नहीं होगा तो हमें नाभिक से नहीं पता रहे तो भी काम हो जाएगा। तो नाभिक से नहीं के बारे में थ्योरी सी थ्योरी ध्यान रख सुन लो। अगर किसी कंपाउंड पर निगेटिव चार्ज है तो जनरली इसमें कोई एक्सेप्शन नहीं होता, तो वो न्यूक्लियोफाइल है, या कम से कम एक लोन पेयर हो किसी के पास तो वो भी न्यूक्लियोफाइल होगा। ठीक है ना। क्या काम है, निगेटिव चार्ज हो तो वो न्यूक्लियोफाइल होगा, या कम से कम एक लोन पेयर होगा तो भी क्या होगा, न्यूक्लियोफाइल। तो यहां पे दो लोन पेयर, यहां पे एक लोन पेयर, दो लोन पेयर, बोलो भाई। तो ये तो क्या हो गया, न्यूक्लियोफाइल, ये क्या हो गया, न्यूक्लियोफाइल, ये क्या हो गया, न्यूक्लियोफाइल। तो इलेक्ट्रोफाइल कौन सा है, सेकेंड।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्न में कौन एरोमेटिक है? Which of the following will show aromatic behaviour. ठीक है, एरोमेटिक बिहेवियर की बात, इसकी थोड़ी सी थ्योरी बात कर लेते हैं, फिर अपने चलते हैं, क्योंकि एरोमेटिक के क्वेश्चन और भी होंगे। एरोमेटिक बेटा ध्यान से सुनो, एरोमेटिक के लिए कंडीशन है, पहली कंडीशन साइक्लिक, दूसरी प्लेनर, तीसरा डीलोकलाइजेशन और चौथा fourth number follow Huckel rule. ठीक है, ये चार का। अब कोई हकल रूल कोई भूल गया हो, हकल रूल क्या होता है? Four n plus two pi electron होने चाहिए, where n equal to zero one two three etcetera. ये तो आपकी होगी थ्योरी। अगर ये कंडीशन फेल हो या ये फेल हो या ये फेल हो, तीनों में से कोई फेल हो, तो वो क्या हो जाएगा? Non aromatic. तीनों कंडीशन फॉलो हो, फोर्थ कंडीशन फेल हो जाए तो ये हो जाएगा एंटी एरोमेटिक, और चारों कंडीशन पास होगी तो होगा एरोमेटिक। ठीक है, ये तो हो गई थ्योरी। नॉर्मल के लिए है, एक्सेप्शन तो ही है दो चार, तो उसकी उतनी ज़्यादा आपको आवश्यकता नहीं है फिलहाल। तो इसका हाइब्रिडेशन क्या हो गया? sp3। Second condition fail हो गई तो ये एरोमेटिक नहीं है। इसमें देखो पहली कंडीशन सेट है, सेट है, साइक्लिक है, दूसरी ईच एटम sp2 है, सेट है, तीसरी डीलोकलाइजेशन है, और fourth number four n plus two six, four n equal to four, n equal to one. तो ये क्या हो गया? एरोमेटिक। ये नहीं है क्योंकि sp3 हो गया, ये नहीं है क्योंकि क्या हो गया? sp3। तो सेकंड कंडीशन फेल हो गई तो ये नहीं होगा। हमसे तो यही पूछा था क्या कि कौन एरोमेटिक बिहेवियर शो करेगा। बोलो बेटा, नेक्स्ट चलते हैं। Chloroacetic acid is stronger acid than acetic, इसका एक्सप्लेनेशन आपसे पूछ रहा है। तो ये है एक बार PMT में थोड़ा सा इसका एक्सटेंशन आया था, याद होगा आपको, fluoroacetic acid, chloroacetic acid, bromoacetic acid और एसिटिक एसिड, इसका आपको ऑर्डर बताना था। तो आपने किस सिंपल किससे देखते थे, minus I, fluorine, chlorine, bromine, फिर एसिटिक एसिड, तो उसमें ऐसे आया था, इसमें हम लोगों ने ऐसे दिया है क्लोरोएसिटिक एसिटिक एसिड से, तो ये तो सेम ही है, सी ओ एच, सी ओ एच, ये कार्बन भी ये भी सेम है, इसमें एक्स्ट्रा क्या लगा है, सी एल, जो क्या है माइनस आई, कहीं कोई प्लस एम वगैरह की बात तो है नहीं, बात समझ रहे हैं? तो ये क्या है माइनस आई, तो माइनस आई इफेक्ट की वजह से ये क्या होगा, अधिक एसिडिक होगा। ठीक है, नेक्स्ट चलें, 24 नंबर क्वेश्चन, सिंपल से क्वेश्चन है, वही कॉन्सेप्ट लगाना है। क्या आपको इस पर चर्चा कर चुके हैं अपने। सबसे पहले सिंपल आपको देखना है रेजोनेंस, रेजोनेंस देखने के बाद आपको क्या देखना है, हाइपर कॉन्जुगेशन। ठीक है ना, तो यहाँ रेजोनेंस है, यहाँ रेजोनेंस नहीं है, ठीक है, यहाँ रेजोनेंस है, यहाँ रेजोनेंस नहीं है, ठीक है, यही बात तो है। तो रेजोनेंस किसमें किसमें है, इसमें रेजोनेंस है, प्लस के बगल में बेंजीन देखो, इसमें रेजोनेंस है। बोलो बेटा, इन दोनों में, इसमें दो बेंजीन रिंग जुड़े हैं, दो फेनिल है ना, इसमें क्या है, एक ही फेनिल है प्लस से, तो फर्स्ट और सेकंड में कौन सा होगा, फर्स्ट फिर सेकंड, थर्ड और फोर्थ में कोई रेजोनेंस नहीं है। अब अल्फा एच की बात करेंगे तो अल्फा एच कहाँ पे अधिक है, यहाँ पे, तो सेकंड के बाद फिर क्या होगा, थर्ड फिर फोर्थ, ठीक है ना। तो आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट सेकंड थर्ड और फोर्थ, ठीक है। हाँ, तो इसमें आंसर क्या आ गया, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, ठीक है। तो हमने क्या देखा, सबसे पहले रेजोनेंस देखा, रेजोनेंस के बाद हमने क्या देख लिया, अल्फा हाइड्रोजन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं, ये भी शानदार क्वेश्चन है, इसकी भी आपको थ्योरी बताएंगे। इनकी न्यूक्लियोफिलिसिटी, पहले थोड़ी बात कर लेते हैं थ्योरी की। यहाँ बच्चों कंफ्यूजन है, कभी आप इलेक्ट्रोनिगेटिविटी देख रहे हो, कभी आप साइज देख रहे हो, तो बेटा ध्यान से सुन लो। ग्रुप की है फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ये बात ग्रुप की है, किसकी है, ग्रुप। और पीरियड की बात अगर जो है C H three minus N H two minus O H minus F minus, दोनों बात, क्योंकि आगे आएगा क्वेश्चन तो उस समय ध्यान देना। तो न्यूक्लियोफिलिसिटी का ऑर्डर है। ग्रुप में हम क्या देखते हैं, ग्रुप में न्यूक्लियोफिलिसिटी Directly proportional to size. ठीक, क्लियर कट। पीरियड में हम क्या देखते हैं? Nucleophilicity inversely proportional to electronegativity. Okay, सही बात है, देख लिया। पीछे जाएं, मूल क्वेश्चन पे आते हैं। ये पूछा इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ न्यूक्लियस, किसकी बात करी गई है? ग्रुप की। तो सबसे अधिक कौन होगा? आई माइनस, फिर बी आर माइनस, फिर सी एल माइनस। तो आंसर कौन सा हो जाएगा? सेकंड। क्लियर, सही है। नेक्स्ट, कौन सा इलेक्ट्रोफाइल नहीं है? ठीक, इलेक्ट्रोफाइल के बारे में फिर बात की, जनरली प्लस चार्ज हो तो वो इलेक्ट्रोफाइल होते हैं। एक्सेप्शन क्या बताया हमने? Na प्लस बता दिया, एस थ्री ओ प्लस बता दिया, एन एच फोर प्लस भी इसी में आ जाता है। ठीक है, तो सी एल प्लस इलेक्ट्रोफाइल है। हाँ, और अगर जो एट इलेक्ट्रॉन से कम है वो भी किसकी तरह बिहेव करते हैं? इलेक्ट्रोफाइल। ठीक है भाई, सी है, एट इलेक्ट्रॉन से कम का मतलब ये है one two three four five six, तो ये किसकी तरह बिहेव करेगा? इलेक्ट्रोफाइल। ठीक है, बी एस थ्री भी है, एच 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 काउंट कर लो, एस थ्री ओ प्लस ये इलेक्ट्रोफाइल नहीं है, तो ये आंसर हो गया एन ओ टू प्लस ये इलेक्ट्रोफाइल है। ठीक है, सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिर इसकी भी हमें थोड़ी सी थ्योरी आपको बतानी पड़ेगी। ब्रेट रूल अभी बताया था ना, ब्रेट रूल। तो ब्रेट रूल ब्रिज कार्बन से प्लस चार्ज डबल, ब्रिज कार्बन पे प्लस चार्ज या डबल बॉन्ड पॉसिबल नहीं है, यही बात तो करी थी। तो इसकी बात कर लेते हैं। ये देखिए क्या है, ब्रिज है, तो यहां से H का ट्रांसफर कर सकते हो? नहीं कर सकते। ये है ब्रिज, यहां से H का ट्रांसफर कर सकते हो? नहीं कर सकते। यहां भी नहीं कर सकते, यहां से नहीं कर सकते, लेकिन यहां से तो बेटा कर सकते हैं। ब्रेट रूल दिमाग में आ गए सबके, बोलो ठीक। तो उसके बाद तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? थर्ड। ब्रिज कार्बन पे प्लस चार्ज या डबल बॉन्ड पॉसिबल नहीं है। क्लियर, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं अपने Which one of the following compound is most acidic? ये तो सिंपल क्या है, अल्कोहल है। ये फिनॉल, ये भी फिनॉल के ही डेरिवेटिव है। लेकिन यहां क्या लग रहा है, माइनस एम, और यहां क्या लग रहा है, प्लस एच। यहां एक बात एसिडिटी की हम बता दें आपको सिंपल सी, acidity directly proportional to minus M plus M minus H plus H plus H minus I plus I. ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो हम देखो एसिडिटी देखेंगे, माइनस एम को पहले टिकाएंगे, फिर माइनस एच, फिर माइनस आई, फिर कुछ नहीं, फिर प्लस आई, फिर प्लस एच, फिर प्लस एम। याद आ रहा है बेटा, याद आ रहा है सबको? ठीक, अपने मूल क्वेश्चन पे चल देते हैं। तो यहाँ अल्कोहल है, ये फिनॉल है, यहाँ क्या लग गया, माइनस एम, और ये क्या है, प्लस एच। तो सबसे माइनस एम किस में लग रहा है, सेकंड में। तो सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड कौन सा होगा, सेकंड। बोलो सही है? ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं। Most stable carbanion. Carbanion की बात हमने करी और आपसे बताया कार्बेनायन के कॉन्सेप्ट में कि देखो जीओसी में होता क्या है कि आपको देखिए उल्टा सीधा ना जाए हम तो इंडक्टिव आपको पढ़ लेना है, हाइपर कॉन्जुगेशन पढ़ लेना है, रेजोनेंस कौन शो करता है कौन नहीं। फिर आपको एसिड बेस इसकी जानकारी। एसिड के लिए एक बात आप ध्यान रखना, एनसीईआरटी जो देखो अपने तो क्लास वगैरह में काफ़ी हद तक करा रखा है, लेकिन अगर जो बहुत नॉर्मल एवरेज बच्चा है उसके पास समय का समय तो खूब है, लेकिन मान लो कि और भी सब्जेक्ट है उसका वीक है तो अपना मेहनत कर रहा है, तो आप एसिडिटी के लिए आप चले जाएं, सिंपल कार्बोक्सिलिक एसिड पढ़ना आपको, फिनॉल पढ़ना है, अल्कोहल फिनॉल, और एनसीईआरटी में, और एल्काइन। हमने जहां तक देखा है ज़्यादातर क्वेश्चन एनसीईआरटी बेस अगर जो पेपर बनता है तो यहीं से। और बेसिटी के लिए आप सीधे चले जाना किस चैप्टर में, एन कंटेनिंग। ठीक, फिर अपने कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी, कार्बेनाइन की स्टेबिलिटी, फ्री रेडिकल की स्टेबिलिटी, यही जीओसी में एक्टिवेटिंग डीएक्टिवेटिंग ग्रुप आपको धीरे धीरे आ ही जाएगा। तो इतने काम करना है आपको। इसमें है, इसमें नो रेजोनेंस, इसमें नो रेजोनेंस, इसमें रेजोनेंस है और इसमें रेजोनेंस है, ठीक है। अब यहां क्या है देखो, माइनस एम और यहां प्लस एच तो वैसे लगभग होता नहीं है, प्लस आई आप कंसीडर करो क्योंकि कार्बन आयन है ना, तो यहां आप क्या करोगे, plus I. Carbon, stability of carbanion, stability of carbanion, carbanion minus M plus M minus I plus I, यही बात है। तो आपका आंसर कौन सा, माइनस एम किसमें है, इसी में। 29 का क्या हो गया आंसर, थर्ड। बोलो बेटा, कार्बन आयन के तीन चार क्वेश्चन अपने कर लिए। Next, carbocation which is most stable, देख रहे हो इसमें कोई रेजोनेंस है, नो रेजोनेंस। इसमें रेजोनेंस है, इसमें सिंपल अल्फा एच कितने हैं, 2, इसमें अल्फा एच 0, इसमें अल्फा एच 3। तो हमने कहा रेजोनेंस देख लो, फिर हाइपर कॉन्जुगेशन, तो सबसे अधिक क्या हो जाएगा, थर्ड, फिर फर्स्ट, फिर फोर, फिर सेकंड। हमें मोस्ट स्टेबल पूछा है, तो मोस्ट स्टेबल कौन सा होगा, बोलो, थर्ड, रेजोनेंस, ठीक है ना। अपना ऑर्डर लिख दिया, मान लो ऑर्डर पूछ ले तो ऑर्डर के हिसाब से बात करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस पर भी एक बार बेस्ट क्वेश्चन आया है कि कॉन्जुगेशन किसमें है, कॉन्जुगेशन संयुग्मन किसमें है, कॉन्जुगेशन किसमें है। तो आपको सिंपल क्या देखना है, double single double single double, जिसमें डबल सिंगल डबल आ जाए वो, लेकिन इसमें स्टेबिलिटी पूछ रखा है, तो जितना अधिक डबल सिंगल डबल हो जाए स्टेबिलिटी उतनी अधिक। आओ चेक कर लेते हैं, इसमें डबल सिंगल डबल है, नहीं है, इसमें है, इसमें डबल सिंगल डबल 3 है, तो सबसे अधिक स्टेबल कौन होगा, थर्ड, ठीक है। Next, plus I effect, simple से जानते हो plus I effect, 3 degree 2 degree 1 degree, भाई 3 डिग्री मतलब ये C C S three whole thrice, ठीक है ना, फिर 2 डिग्री फिर 1 डिग्री, तो सिंपल इसमें 3 2 1, कोई ज्यादा खास बात इसमें है नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
संकरण पर कार्बोनियन के स्थायित्व, ठीक। अभी एक बात पहले करी कि मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम पे निगेटिव चार्ज कंपाउंड की स्टेबिलिटी को क्या करता है, बढ़ाता है। मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम पे निगेटिव चार्ज कंपाउंड की स्टेबिलिटी को बढ़ाएगा। तो मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम कौन सा होगा? sp, sp2 और sp3, क्योंकि एस करेक्टर बढ़ेगा तो माइनस आई बढ़ेगा। और मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम पे नेगेटिव चार्ज कंपाउंड की स्टेबिलिटी को बढ़ाता है, तो sp वाले पे नेगेटिव चार्ज तो वो अधिक स्टेबल होगा। तो कार्बोनियन, कार्बेनियन नेगेटिव चार्ज की बात कर रहा है ना, देखो तो कौन सा अधिक होगा? sp, sp2, sp3, कौन सा आंसर हो जाएगा? थर्ड। ठीक है, नेक्स्ट, फ्री रेडिकल की स्टेबिलिटी, ये है फ्री रेडिकल। कई बार इसका कैसे एक्सप्लेन करेंगे बेटा, तो क्या बताओगे? अल्फा एच, तो इसमें अल्फा एच कितने हैं? 9, इसमें अल्फा एच कितने हैं? 6, इसमें अल्फा एच कितने हैं? 3, तो कौन अधिक होगा? 3 2 1, कहाँ है 3 2 1? यो बोलो सही है। नेक्स्ट, शानदार चीज। फिर आपको इन सब चीजों में मेन बात ये ध्यान रखनी है कि आपसे क्वेश्चन का यही आधार, ये बार बार हम बोल रहे हैं कि इसमें मान लो कि ऐसे दे के 3 डिग्री आपसे, अ, पूछ ले रीजन क्या है, तो आप हाइपर कॉन्जुगेशन, मान लो कि 3 डिग्री फ्री रेडिकल 2 डिग्री से अधिक स्टेबल है, रीजन आपसे कहे प्लस आई इंडक्टिव और रेजोनेंस, तो आप hyper, uh, plus, uh, inductive hyper conjugation resonance, तो आप किस पे टिक करोगे? हाइपर कॉन्जुगेशन, ठीक है ना। यहां पूछा C S three C H two H के बीच विषमांश विदलन में शीघ्रता से होगा, जिसमें इलेक्ट कॉन्सेप्ट सीधा, जिसमें इलेक्ट्रोनिगेटिव डिफरेंस अधिक हो। किसमें इलेक्ट्रोनिगेटिव डिफरेंस अधिक है? ओ एच। फोन पता ना, F O N, more electronegative, तो इसमें एच डिफरेंस अधिक है ना। नेक्स्ट, हाँ, फिर इसकी थ्योरी, इसकी थ्योरी सुन लो। Which behaves both as nucleophile as well as electrophile. इसकी थ्योरी सुन लो पहले। अगर कार्बन, कौन सा कार्बन, मोर इलेक्ट, किसी भी मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम के साथ डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड से अटैच है, तो वो इलेक्ट्रोफाइल के साथ साथ न्यूक्लियोफाइल की तरह कार्य करता है। जैसे C S three C O H, C H three C O C L, C H three C O N H two, देख रहे हो ना, C H three C triple bond N. Carbon more electronegative atom के साथ किसके साथ अटैच है, डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड, तो वो किसकी तरह बिहेव करेगा, electrophile as well as nucleophile. मूल क्वेश्चन पे आते हैं, ये आपका मूल क्वेश्चन है, ठीक है। ये है कहीं डबल बॉन्ड नहीं है, है कहीं नहीं है। इसको देखो C S three C triple bond N, तो इलेक्ट्रोफाइल के साथ साथ किसकी तरह बिहेव करेगा, न्यूक्लियोफाइल। नेक्स्ट, यहां बात करी गई है यौगिक C N four C two में कार्बन परमाणु हैं, carbon atom in the compound, मतलब इसका हाइब्रिडेशन। तो पहले C double bond C, C triple bond N, C two C N four. इसमें एक बार रुड़की का ये क्वेश्चन है, मेन वहीं से है, और इसमें एक बार सिग्मा पाई भी इसमें पूछा गया है, ठीक है ना, ये रुड़की का क्वेश्चन है वैसे ओरिजिनली। तो इसका हाइब्रिडेशन क्या है, एस पी टू, और इसका क्या है, एस पी, कार्बन के बारे में बात है, इसका भी S P two, S P, S P. तो आंसर क्या होगा भाई, ये भी तो एस पी टू ही है, ये क्या है एस पी, ये क्या है एस पी, ये क्या है एस पी। तो कौन सा आंसर होगा, third, S P and S P two. कोई दिक्कत बेटा? नेक्स्ट चलते हैं। नाभिक से नहीं, याद करो जब न्यूक्लियोफाइल की थ्योरी बताई थी, खट से उस क्वेश्चन पे गए, वहां देखा क्या सर ने क्या बताया है, ग्रुप में है तो साइज के डायरेक्टली, और पीरियड में है तो इलेक्ट्रोनिगेटिविटी के इनवर्सली। तो nucleophile inversely proportional to electronegativity, ये बात कहां पे बात हो रही है, पीरियड में। तो सबसे अधिक होगा सी एच थ्री माइनस, फिर एन एच टू माइनस, फिर ओ एच माइनस और फिर एफ माइनस। बोलो भाई थर्ड, ठीक है। नेक्स्ट, ठीक है, डायपोल मोमेंट का वो क्वेश्चन जिसको आईआईटी ने दो बार रिपीट किया है, वो ये क्वेश्चन है, इसके हम पहले पूरी बात करेंगे, थ्योरी पे आते हैं। C S three C L, ये है C S three C L. Question पे आ जाते हैं, एक बार देख लेते हैं। C H two C L two C H C L three और सी सी एल फोर, यही है।
ठीक है। अब C H H H C L, C H H C L C L, C H C L C L C L, C C L C L C L C L, सही है। दे रहा है, ये क्या कर रहा है, खींच रहा है, दे रहा है और ये खींच रहे हैं, दे रहा है, ये तीनों खींच रहे हैं, ये चारों खींच रहे हैं। थोड़ा इंटरेस्टिंग बात कर लेते हैं, आपको याद रहे क्योंकि फेमस क्वेश्चन है। ये जो घर है इसमें एक कमा, तीन कमाने वाले हैं, एक खाने वाला है। कहाँ पैसा अधिक होगा, चार्ज कहाँ पे अधिक होगा? ये घर है जिसमें दो कमाने वाले, दो खाने वाले। ये घर है जिसमें एक कमाने वाला, तीन खाने वाले, और ये चारों खाने वाले हैं। इसीलिए एक बार इसमें आईआईटी ने एक बार और क्वेश्चन पूछा कि किसका डायपोल मोमेंट जीरो है। इस मेडिकल में भी ये क्वेश्चन आ चुका है कि किसका डायपोल मोमेंट नियरली जीरो है। तो सी सी एल फोर का डायपोल मोमेंट क्या होता है, लगभग जीरो। तो सबसे अधिक charge C H three C L, फिर C H two C L two, फिर C H C L three, फिर सी सी एल फोर। तो ये आपका डायपोल मोमेंट का ऑर्डर हो जाएगा। मूल क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है देखो एक बार, किसका डायपोल मोमेंट सबसे अधिक है, किसका होगा, C H three C L. बोलो भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। रेजोनेंस स्टेबिलिटी रूल, इसको ध्यान से एक बार देख लो। रेजोनेंस स्टेबिलिटी रूल अपने जब क्लासेस वगैरह में पढ़ाते हैं तो इसमें एक दिन थ्योरी बताते हैं, एक दिन क्वेश्चन कराते हैं, और इस पर पच्चीस तीस क्वेश्चन कराते हैं, तब जाकर बच्चों को कॉन्फिडेंस आता है। लेकिन फिर भी बाद में बच्चों को दिक्कत ही रहती है इसमें। लेकिन बेटा बीइंग PMT स्टूडेंट आपको ये ध्यान रखना है कि रेजोनेंस स्टेबिलिटी को हम नॉर्मली, क्योंकि एनसीईआरटी में इसमें दो क्वेश्चन है, आप एनसीईआरटी खोलना, उसमें दो क्वेश्चन वैसे कॉपी में अपनों ने करा रखा है उसको, लेकिन फिर भी आप उसको देख लेना एक बार, तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा कि नहीं एनसीईआरटी हमारी कंप्लीट हो रही है। उस समय भी हमने कहा था कि एनसीईआरटी का हो गया काम। सबसे पहले आपको देखना है जिस पर कोई चार्ज नहीं है, लेकिन ऑक्टेट कंप्लीट होना चाहिए, उसको पहले टिका दिया स्टेबल मोर। फिर देखना है मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम पे निगेटिव चार्ज, बशर्ते फिर ध्यान से सुनो ऑक्टेट कंप्लीट होना चाहिए, ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है सब कहानी बेकार है, वो सबसे लेस स्टेबल हो जाए। फिर तीसरा चार्ज सेपरेशन डिक्रीज स्टेबिलिटी, आवेश में दूरी बढ़ने से स्थायित्व तो क्या होगा, कम होगा। फिर बात वो कह रहे हैं ऑक्टेट क्या होना चाहिए, कंप्लीट। और लास्ट मैटर ये भी ध्यान रखना है कि अगर जो सिमिलर चार्ज अगल बगल हो तो उसकी स्टेबिलिटी क्या होती है, कम होती है। यही क्वेश्चन है इसमें ज़्यादा नाम देखो इधर, तो ये क्या हो जाएगा, लीस्ट स्टेबल। बोलो भाई नेक्स्ट, हाइपर कॉन्जुगेशन अतिव्यापन होता है किसमें? सिंपल सी बात कर लेते हैं, C S three C S two plus. Hyper conjugation याद है ना, Becker Nathan effect, sigma pi conjugation effect याद है, वही चीज है। तो ये सिग्मा पी में ओवरलैपिंग हो रही है ना, तो क्या होगा, सिग्मा पाई। नेक्स्ट चलते हैं, फिर आगे सुनो, सिंपल हाइपर कॉन्जुगेशन है और बैक बॉन्डिंग है तो कौन अधिक स्टेबल होगा? बोलो, बीबी हो और हाइपर कॉन्जुगेशन हो, कौन अधिक स्टेबल होगा? बीबी, बैक बॉन्डिंग। और बैक बॉन्डिंग का हमने नॉर्मल लोन पेयर के बगल में क्या देखना है आपको, पॉजिटिव चार्ज। तो लोन पेयर बगल में क्या है, पॉजिटिव चार्ज, लोन पेयर बगल में क्या है, पॉजिटिव चार्ज, ये है। तो यहां बैक बॉन्डिंग है, यहां बैक बॉन्डिंग है, दो में है, लेकिन अब इसमें दोनों में बैक बॉन्डिंग है तो हम इसमें अल्फा एच देख लेंगे। इसमें अल्फा एच कितना है, सिक्स, इसमें अल्फा एच कितना है, थ्री। अब इन दोनों में हमें सिंपल कोई बैक बॉन्डिंग नहीं है तो अल्फा एच से देखेंगे, इसमें अल्फा एच टू, इसमें अल्फा एच फाइव। तो सबसे पहले तो बैक बॉन्डिंग को टिकाएंगे। फर्स्ट और थर्ड में कौन सा होगा, फर्स्ट, फिर थर्ड, और सेकंड और फोर्थ में सेकंड फिर फोर्थ। तो फर्स्ट थर्ड सेकंड फोर्थ, क्या होगा आंसर, फोर। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। सिंपल सी बात है, स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड की बात करी गई है, ठीक है ना। ये सिंपल फिनॉल है, यहां क्या लग रहा है, प्लस एच, यही तो लग रहा है। और ये दोनों क्या है, बेंजोइक एसिड है, ठीक है। तो बेंजोइक एसिड और फिनॉल, आर सी ओ एच और फिनॉल है, ये सिंपल भी हो तो भी कौन सा होगा, ये, ये और ये अधिक होंगे, तो सबसे अधिक हो जाएगा थर्ड, क्योंकि यहाँ क्या लग गया, plus H, plus H acidity को करता है क्या, कम, थर्ड के बाद फोर, ठीक है ना। ये ओ एच है, यहाँ सी एल, तो इसमें आप माइनस आई, तो यहाँ क्या हो गया, सेकेंड फिर फर्स्ट। एक बात देखो, ये फिनॉल है, इसको अलग साइड में कर दिया, ये बेंजोइक एसिड है, इसको अलग साइड में कर दिया। बेंजोइक एसिड में कंपेयर करना है अपने को, तो यहाँ प्लस एच है तो इससे कम ये हो गया, इसमें यहाँ माइनस आई तो ये अधिक हो गया। आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट। बोलो भाई नेक्स्ट।
हम्म, इसको देखो, हम हमें इसमें पूछा है रीअरेंजमेंट के बारे में बात। क्या पूछा है? रीअरेंजमेंट। हम वहां ले जाएं जहां हमारा कार्बोकैटायन अधिक स्टेबल हो। कहां ले जाएंगे? जहां कार्बोकैटायन अधिक स्टेबल हो। <clears throat> अगर इसको हम इधर लाते हैं प्लस चार्ज सपोज करो, <clears throat> तो यहां क्या हो जाएगा? Hyper conjugation. और ये प्लस चार्ज अगर इधर ले जाते हैं तो क्या बन जाएगा? बैक बॉन्डिंग। बीबी देखो कैसे, C S three C plus O H C H H C H C S three C H three. तो ये क्या हो गया? B B. देखिए हमने पूछा, इसमें पूछा गया क्वेश्चन कि एच कहां से आएगा, तो एच आएगा कहां से? टू नंबर से, तो आंसर क्या हो जाएगा? फोर। शानदार क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आने की संभावनाएं अधिक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। एलीन, क्या कहा है? एलीन, ये भी JEE का क्वेश्चन है, IT advance का एक क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन है। इसमें क्यों दिया उसने, इसके पीछे कारण है। कई लोग मिथ्या ये बना लेते हैं कि, कि सर बच्चे कई कंफ्यूजन में रहते हैं कि सर सिंगल बॉन्ड हो तो एस पी थ्री दे देते हैं, डबल बॉन्ड है तो एस पी टू दे देते हैं, ट्रिपल बॉन्ड है तो एस पी दे देते हैं। ये गलत बात है। आप उसको आराम से खोल के लिखो, एलीन है C S two double bond C double bond C S two, ठीक है। ये ऐसा क्वेश्चन नहीं था कि गलत करो, लेकिन वक्त में जल्दीबाजी में ये गलत करोगे। H double bond C double bond C H और ये एच, इसका hybridisation S P one P two, S P, S P one P two, ठीक है। तो क्या आएगा? S P and S P two, कौन सा आंसर होगा? सेकंड, ठीक है। Next, the order of stability of the following carbocation. यहां पे थोड़ा सा आप करेक्शन कर लेना, सी एच थ्री है, C H two, C H two plus. सबसे पहले अपने क्या देखेंगे? रेजोनेंस। यहां रेजोनेंस है और यहां रेजोनेंस है, यहां रेजोनेंस अधिक है, वहां रेजोनेंस कम है, तो सबसे अधिक थर्ड, फिर फर्स्ट, फिर सेकंड। रेजोनेंस के बाद हमें क्या देखना है? Hyper conjugation. बोलो बेटा सही है, ये सही कर लेना, ठीक है ना। तो थर्ड, फर्स्ट, सेकंड, कोई दिक्कत? नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत शानदार ये भी क्वेश्चन है, ये भी आईआईटी का क्वेश्चन है। पूछा गया है डायपोल मोमेंट किसमें mu not equal to zero. ठीक है, अब ये खींच रहा है, देखो एक इधर से खींचेगा एक इधर से, तो कैंसिल होगा ना, तो उसमें जीरो हो जाएगा। तो ये इधर ये इधर, लेकिन ये देखो लोन पेयर है, इसने इसको दिया, इसने इसको दिया, लोन पेयर, ठीक है। तो यहाँ म्यू क्या हो गया, नॉट इक्वल टू जीरो, यहाँ म्यू क्या हो गया, not equal to zero. Answer क्या हो गया, फोर्थ। फेमस क्वेश्चन है बेटा, सही है। नेक्स्ट बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन। हल्की सी आपको ऑर्थो इफेक्ट बता दें थोड़ा सा। The correct order of acidity of the following compound, ortho effect concept है ये, एक बार रिकॉल करा देते हैं। बेंजोइक एसिड है, बेंजोइक एसिड है, यहां क्या लग गया है, आर। तो इसके इसके बीच में रिपल्सन होगा और जो रेजोनेंस होगा वो इसके बीच में हो जाएगा, पॉसिबिलिटी अधिक हो जाएगी इसके इसके बीच में होने की। इसी को कहते हैं ऑर्थो इफेक्ट। और ऑर्थो इफेक्ट होने से एसिडिटी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, क्योंकि कंपाउंड मोर स्टेबल होगा। तो ये सिंपल दे रखा हो और ये दोनों तरफ दे रखा हो तो और अच्छी बात है, ऑर्थो इफेक्ट और अच्छा लगेगा, एसिडिटी और बढ़ जाएगी। ये आपकी क्या हो गई, थ्योरी हो गई। अब आप अपने कॉपी में इसके कम से कम दस बारह एग्जाम्पल है सीधे कराए गए होंगे। फिलहाल अपने मेन मूल क्वेश्चन पे आ जाते हैं। हम्म, ऑर्थो इफेक्ट की हल्की बात हमने बता दी। तो ऑर्थो इफेक्ट किसमें है, ये है ऑर्थो इफेक्ट, ये है ऑर्थो इफेक्ट। इसमें दोनों तरफ से ऑर्थो इफेक्ट है, तो सबसे क्लियर बिना सोचे समझे सबसे फर्स्ट और फिर सेकंड। अब इसमें देखने के लिए हमें क्या देखना है, simple minus I plus M ये देखना है। तो यहाँ ओ एच जब मेटा पे, मेटा पोजीशन पर ना तो प्लस एम होता है, ना माइनस एम, ना प्लस एच, ना minus H, only plus I और माइनस आई। बोलो बेटा, ठीक। तो माइनस आई और ये क्या है, प्लस एम, ठीक है। तो फर्स्ट सेकंड के बाद क्या आ जाएगा, थर्ड, फिर फोर्थ। कौन सा आंसर होगा, फर्स्ट। याद आ रहा है, कई बार कॉपी लेके अपने खूब बड़े बड़े लिखते थे, मेटा पोजीशन ना तो प्लस एम होगा, ना माइनस एम, ना प्लस एच, ना minus H, only plus I और माइनस आई। ध्यान है। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं।
Which of the following molecule is least resonance stabilise. अब हम बार बार आपसे कह रहे हैं, जिसे क्वेश्चन आया तो आप अपने दिमाग पहले से अपने कर लो, उसको पॉज किया, तुरंत इसका आंसर लिखा, फिर देखा कि हम क्या कह रहे हैं। यहाँ देखो बेटा रेजोनेंस है, रेजोनेंस है डबल सिंगल डबल, इसमें रेजोनेंस, इसमें देखो डबल सिंगल डबल, यहाँ कोई रेजोनेंस है, तो लीस्ट रेजोनेंस स्टेबलाइज कौन होगा? थर्ड। सिंगल सिंगल आ गया ना, तो ये नहीं है। नेक्स्ट कहानी वही एरोमेटिक की हमने थ्योरी बताई थी, वही चीज है, आप इसमें सब में चेक कर लो, साइक्लिक है, प्लेनर है, ईच एटम, कौन सा एरोमेटिक नहीं है पूछ रहा है, तो four n plus two equal to six, n equal to one aromatic है। Four n plus two equal to six, दो चार छः, n equal to one aromatic है। Four n plus two equal to four, n equal to one by two aromatic नहीं है। Four n plus two equal to six, n equal to one, ये एरोमेटिक है। तो कौन सा नहीं एरोमेटिक? थर्ड एरोमेटिक नहीं है, इसकी थ्योरी बता चुके हैं अपने। बोलो बेटा नेक्स्ट, वही कहानी चेक कर लोगे, कौन सा एरोमेटिक नहीं है। Four n plus two equal to two, n equal to zero aromatic है। Four n plus two equal to four, n equal to one by two aromatic नहीं है। Four n plus two eight, four n equal to six, n equal to three by two aromatic नहीं है। एस पी थ्री एरोमेटिक नहीं है। तो पूछ रहा है कौन एरोमेटिक नहीं है, तो एरोमेटिक नहीं है बी सी डी, कौन सा आंसर हुआ? सेकंड। सही है बेटा। नेक्स्ट, शानदार एनसीईआरटी का क्वेश्चन, एनसीईआरटी की लाइन PMT में आया क्वेश्चन, इसलिए बता रहे हैं एसईटी आप एल्काइन का भी देखना है आपको। इसका हाइब्रिडेशन एसपी, इसका भी हाइब्रिडेशन एसपी, इसका हाइब्रिडेशन sp2, लेकिन दो में एसपी आ गया। हमने तो कहा कि sp, sp2, sp3, लेकिन इसमें एक मैटर और आ गया, क्या? प्लस आई। तो प्लस आई एसिडिटी को क्या करता है? कम करता है। तो आंसर कौन सा होगा? सबसे अधिक S C triple bond C H G. Plus I होने से इससे कम होगा, इससे कम नहीं होगा। बोलो बेटा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं।
लीविंग ग्रुप, ठीक है ना, क्या कह रहा है, लीविंग ग्रुप। लीविंग ग्रुप के लिए आ, थोड़ी थ्योरी इसमें बता दें हम। न्यूक्लियोफिलिसिटी पूछ रहा है, लीविंग ग्रुप नहीं पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है, न्यूक्लियोफिलिसिटी। तो न्यूक्लियोफिल सबसे पहले जिसपे चार्ज है उसको टिकाया, और चार्ज में दो है तो जिसमें प्लस आई है उसका अधिक कर दिया। फिर ये थ्योरी बता रहे हैं आपको, रेजोनेंस बढ़ने से न्यूक्लियोफिलिसिटी क्या होती है, कम होती है, और लास्ट में क्या कर दो, न्यूट्रल। इतनी बात पहले देखो, बोलो भाई सही है। तो चार्ज किस पर है, डी। अब इसमें भी रेजोनेंस है, इसमें भी रेजोनेंस है। रेजोनेंस बढ़ने से न्यूक्लियोफिलिसिटी क्या होगी, कम होगी, तो ए फिर सी, और लास्ट में क्या कर दोगे, बी। कौन सा आंसर हुआ, फर्स्ट। ठीक है, next question, the compound that is most difficult to protonate, most difficult to protonate. तो बहुत ही फेमस, बार बार इसको लगभग पचासों बार बताया जाता है कि बेंजीन से Cl नहीं निकाल सकते, H2O नहीं निकाल सकते। अब ये है बेंजीन है, अभी ऐसे बना के लिख देता ना तो सभी बच्चे सही कहते हैं, उसके बाद पता नहीं क्यों कंफ्यूज हो गए। अब इसमें H plus डालोगे तो ये OH2 plus, ये निकल पाएगा? हाँ निकलेगा नहीं। तो कौन सा आंसर हो गया, फोर। ठीक है ना। नेक्स्ट, रेखिक, सुनो लीनियर की बात इसमें कर रहे हैं, तो जो sp है वो तो लीनियर है ही है, और जस्ट जो उससे अटैच है वो भी क्या होगा, लीनियर। तो और सबका तो है ही नहीं, इसमें है तो ये यहां तक तो लीनियर हो जाएगा, ये गड़बड़ हो जाएगा। यहां देखो ये sp है लीनियर, ये sp है लीनियर, इससे जस्ट अटैच होगा वो भी क्या हो जाएगा, लीनियर। ठीक है, नेक्स्ट, सही है ना, जो उससे डायरेक्ट अटैच है, जो उससे, समझ रहे हो बात को, एसपीओ तो है ही है, और जो उससे डायरेक्ट अटैच, अब आगे एक कार्बन और होता वो नहीं होता फिर। ठीक है, नेक्स्ट, ब्यूटेनेन के इनोलिक रूप उपस्थित हैं सिग्मा। हाँ, प्रॉपर्टी टॉटोमेरिज्म की याद है कि टोटोर में, टोटोमर में sigma pi bond lone pair के नंबर क्या होते हैं, सेम। तो हम इसके टोटोमर क्यों बनाने जाएं, सीधे इसी में गिन लेते हैं कितने हैं, C O C S two C S three, तो तीन सिंगल बॉन्ड, तीन चार पांच छह सात आठ नौ, ट्वेल्व सिग्मा।
one pi and two lone pair. Answer क्या हो गया? फर्स्ट। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। सही बात है ना, प्रॉपर्टी से देख लिया हमने। कॉन्जुगेशन, कॉन्जुगेशन मतलब ऐसा होना चाहिए, देखो भाई double single double single double ऐसे होना चाहिए। तो अपने देख लो कौन से ऑप्शन में है। पहला ऑप्शन वन टू ब्यूटाडाइन, कॉन्जुगेशन है नहीं है। वन थ्री ब्यूटाडाइन है ना, one two three four double single double, ये इसमें नहीं है। थर्ड वाले में देखो एक दो तीन चार पाँच, one one two three, one three pentadiene, conjugate double bond is present. Pentadiene का लिखते हैं, देखो one two three four five, one three, conjugation तो इसमें भी है, वन थ्री ब्यूटाडाइन, इसमें बीटा ब्यूटाइलिन इसमें नहीं है, तो इसमें क्या करते हैं वन फोर कर दो इसको यार, ठीक है ना। तो आंसर क्या हो जाएगा, सेकेंड ही हो जाएगा, ठीक है ना। One three, one two three four five, one three pentadiene नहीं, इसी को रखना है, इसको वन फोर कर दो, ठीक है बेटा। नेक्स्ट चलें आगे, हाइब्रिडेशन पूछ रहा है, benzyl C plus H H S P one P two, hybridization क्या होगा, एस पी टू। बोलो भाई सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब इसमें देखो आप, इसमें आप सिंपल लिख लो, देखो स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकैटायन, स्टेबिलिटी, इसको थोड़ा सा आपको थ्योरी बता दें इसमें, stability of carbocation directly proportional to plus M minus M plus H minus H plus I minus I. यही बात हुई। मेन मूल क्वेश्चन पे आते हैं। ये पहला है सी एच टू प्लस, दूसरा है C H two plus O C H three, तीसरा है C H two plus N O two, चौथा है C H two plus C H three, यहाँ कुछ है नहीं है, यहाँ क्या है प्लस एम, यहाँ क्या है माइनस एम, यहाँ क्या है प्लस एच। बोलो सबसे अधिक कौन होगा? सेकंड, ये फर्स्ट नंबर पे हो जाएगा, फिर ये हो जाएगा, फिर ये हो जाएगा और फिर ये हो जाएगा। तो सबसे अधिक हो गया सेकंड, ठीक है ना। सेकंड के बाद फोर्थ, फिर फर्स्ट, फिर थर्ड। कौन सा आंसर हुआ? थर्ड। देख लो भाई, सही है, सेकंड फोर्थ थर्ड। ये तो हमने वैसे लिख दिया है, ये सबसे अधिक स्टेबल, ये सबसे कम। बोलो भाई सही है, देख लो। नेक्स्ट चलें, इंटरमीडिएट कंप्लीट ऑक्टेट, कंप्लीट मतलब जिसमें एट इलेक्ट्रॉन हो। कार्बोनियम one two three four five six, कितने हो गए? Six. Carbanion one two three four five six seven eight, ये हो गया एट इलेक्ट्रॉन। इसमें कितने होंगे? सेवन ही होंगे थर्ड वाले में, टू फोर सिक्स सेवन। तो आंसर क्या हो गया? सेकंड। कार्बिन में छः, one two three four, one two three four five six, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, reactivity towards nucleophilic addition. Reactivity इसमें लिख दें डायरेक्ट, रिएक्टिविटी ये थ्योरी है, inversely proportional to steric hindrance. बोलो बेटा, तो सबसे अधिक फर्स्ट, फिर सेकंड, फिर थर्ड। कौन सा आंसर है? थर्ड, ठीक है ना। कार्बोनिल कंपाउंड ही न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन देता है। नेक्स्ट डिहाइड्रेशन, हम्म तो यहाँ पे H2 निकालें, OH2, H2 निकालने के बाद प्लस चार्ज बनाओ, ये निकला प्लस चार्ज, ये निकला प्लस चार्ज, ये निकला प्लस चार्ज, इसमें क्या निकालो? तो डिहाइड्रेशन कौन सा कार्बोकैटायन अधिक स्टेबल हुआ? थर्ड वाला। बोलो अल्फा एच हो जाएंगे ना, थ्री सिक्स नाइन। निकालने के बाद वहां प्लस चार्ज लगा दो, H two O plus. Next कौन सा सबसे अधिक कम एसिडिक है? सिंपल, यहाँ फिनॉल है, यहाँ क्या है माइनस एम, यहाँ थ्री माइनस एम, देख रहे हो ना, ये बहुत फेमस कंपाउंड है, क्या नाम है इसका? शाबाश, पिक्रिक एसिड। एक बार क्वेश्चन ऐसे ही पूछा गया है, कौन सा ऐसा एसिड है जिसमें C double O H group नहीं है, तो पिक्रिक एसिड है। इसी क्वेश्चन को ऐसे कौन ऐसे दो चार एसिड दे दे किसमें सी ओ एच ग्रुप नहीं है, तो पिक्रिक एसिड में सी ओ एच नहीं, यहाँ क्या है प्लस एच। तो सबसे अधिक three minus minus M acidity को बढ़ाता है, तो कौन सा आंसर होगा? थर्ड। ठीक है बेटा, नेक्स्ट चलते हैं।
कौन सा सर्व, ये तो क्या है एमाइड, और ये क्या है एमीन। एमाइड एमीन से कम बेसिक होता है। ये सिंपल बेंजीन है, ये क्या है नाइट्रोबेंजीन। तो amine is more basic than amide generally. ठीक है, कोई दिक्कत? नेक्स्ट, हाँ ये भी, अ, PMT का फेमस क्वेश्चन है, आप ध्यान रखो बेटा बात को। जब भी इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन पूछा जाए आपसे तो आप सिंपल देखो एक्टिवेटिंग ग्रुप, ठीक है ना, ठीक है। एक्टिवेटिंग ग्रुप का ऑर्डर है O minus N H two, ध्यान है, O H, O C S three, hmm, N H C O C S three, याद है, फिर सी एस थ्री, हाँ, फिर C S two C S three, बोलो, फिर टर्सरी, ऐसे बढ़ता जाएगा, ठीक है ना। एक हल्का ऑर्डर लिख दिया हमने, ध्यान है। तो ये क्या करेगा, एक्टिवेट करेगा, और ये क्या करेगा, डीएक्टिवेट करेगा। तो ऑर्डर इसका कौन सा होगा, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड। सही है, कर लोगे ना ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, अभी हमने बात की कि किसमें, तो एक इसमें भी थ्योरी सुन लो। अगर किसी ग्रुप पे एक्टिवेटिंग ग्रुप लगा हो, क्या लगा हो, एक्टिवेटिंग, और किसी ग्रुप पे लगा हो डीएक्टिवेटिंग, डीएक्टिवेटिंग और ये एक्टिवेटिंग, ठीक है ना। तो ये होगा ऑर्थोपैरा और ये होगा मेटा। ये इसकी है थ्योरी। अब क्वेश्चन देख लो, पूछ रहा है किसमें मेटा होगा, किसमें होगा, ये है, बोलो भाई, सही है, यहां लिख दिया हमने। आप एक बार फिर सर से फिर अपनी कॉपी देख लो एक बार को। अब यहां देखो एच टू निकाला, क्वेश्चन देख लिया पहले, फिर यहां एच टू निकाला, यहां एच टू निकाला, कौन अधिक स्टेबल है, थर्ड, फिर सेकेंड, फिर फर्स्ट। कौन सा आंसर हो गया, सेकेंड। सही है, हमने एच टू निकालना है, स्टेबिलिटी देखनी है, बोलो बेटा, ठीक है ना। नेक्स्ट थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, resonance structure of molecule does not have identical arrangement, nearly same energy, ये तो होता है, सेम अनपेयर्ड पेयर इलेक्ट्रॉन होता है, ये आइडेंटिकल बॉन्ड, ठीक है। नेक्स्ट सिंपल सा क्वेश्चन है, पूछ रहा है वन टू, इसका हाइब्रिडेशन क्या हो जाएगा भाई, एस पी, इसका हाइब्रिडेशन क्या हो गया, एस पी टू। हाइब्रिडेशन में बात कर चुके हैं इसलिए अब ज़्यादा करने की इसमें जरूरत नहीं है। क्या हो जाएगा आंसर, थर्ड। सही है ना, कर लोगे ना ऐसे।
बंद होने, अभी इस पर भी बात कर चुके हैं इसलिए इसको तेज भी कर दें, कोई दिक्कत नहीं है। ये है बेंजीन, हमने कहा कि डबल सिंगल में जाएगा, सिंगल डबल में जाएगा। हम एग्जैक्ट नहीं बता सकते, लेकिन इतना बता सकते हैं कि 1.54 1.34 के बीच होगा। और इसका कारण क्या है? रेजोनेंस। हम्म, 1.39 निकाला गया था ना। नेक्स्ट, बेंजिलेमीन। बेंजिलेमीन का स्ट्रक्चर पता रहेगा। देखो रेजोनेंस होता है तो बेसिटी क्या होती है? कम होती है। ये क्या है? एमाइड है, एसिनाइड है ना। ये है एनिलीन और ये है पैरानाइट्रोएनिलीन। ध्यान से सुनो, रेजोनेंस होने से बेसिटी कम होगी, तो आपसे सबसे अधिक तो देख लो किसमें रेजोनेंस नहीं है। एमाइड तो एमीन से कम होता है, पता है ना, एमाइड एमीन से कम बेसिक होता है, तो उसको छाटो। इसमें देखो, इसमें रेजोनेंस है, इसमें रेजोनेंस है, इसमें रेजोनेंस नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा? More basic. Next, एक बात ध्यान रखना भाई, C double bond O plus charge ये रेजोनेंस के द्वारा स्टेबलाइज नहीं होता है। यहां सिंपल क्या लगेगा? माइनस है। ये थ्योरी बताने के चक्कर में बात हो रही है। अब यहां इसमें तो क्या है? बैक बॉन्डिंग, और ये सीओ रेजोनेंस के द्वारा स्टेबलाइज नहीं होगा। यहां किसकी तरह कहीं भी सीओ के बगल में पॉजिटिव चार्ज है तो आप रेजोनेंस नहीं, रेजोनेंस के द्वारा स्टेबलाइज नहीं होगा। वो सीओ किसकी तरह बिहेव करेगा? माइनस आई। तो सबसे अधिक स्टेबल होगा सेकेंड ड्यू टू बीबी, फिर फर्स्ट और फिर थर्ड। तो सेकेंड फर्स्ट थर्ड किसमें है? सेकेंड ऑप्शन सही है। अगला आ जाते हैं, next question, electrophilic substitution activating group के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। बात कर चुके हैं इसके, कौन अधिक होगा? सेकेंड, फिर फर्स्ट, फिर थर्ड, फिर fourth. Electrophilic substitution is directly proportional to activating group. दोबारा सुन लो, electrophilic substitution reaction directly proportional to activating group. चलें नेक्स्ट, इसके बारे में देख लो, C S three C H C S three C S two C S three. यहां एच, हमें एच हटा के यहां क्या लगाना है? सी एल। एच हटा के क्या लगाना है? सी एल। एच हटा के क्या लगाना है? सी एल। और ये दोनों तो सेम ही है, तो यहां पे कायरल नहीं होगा, यहां पे कायरल हो जाएगा और यहां पे तो एक तो ये बन जाएगा C H C S three C H C L C S three, एक कायरल डी एल और एक C S three C H C S two C L C S two C S three, एक ये कायरल, यहाँ डी एल, तो दो इसके कायरल यौगिक पूछ रहा है ना, तो दो इसके दो इसके कितने हो जाएंगे? चार। यहाँ पे सी एल लगाओगे तो कोई कायरल बनेगा ही नहीं, ठीक है। नेक्स्ट देख लेना भाई, ठीक है बेटा।
आराम से पोज करके देख लो, यहाँ पे कोई कायरल नहीं बनेगा और यहाँ पे भी लगाओगे तो कोई कायरल नहीं बनेगा। ठीक है, नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन है ये। अब ये एन एच थ्री, इसका मैटर होगा तो ये C double bond O H निकालोगे ना तो ओ माइनस, तो यहाँ तो क्या हो गया रेजोनेंस, और इसमें सिंपल लगेगा माइनस आई। तो एसिडिटी के लिए सबसे अधिक कौन होगा, पहले क्या करोगे रेजोनेंस, एक्स, ये है ना C double bond O minus, इसमें रेजोनेंस हो गया, मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम पे निगेटिव चार्ज, कंपाउंड की स्टेबिलिटी को क्या करता है बढ़ाता है, सबसे अधिक एक्स, फिर जेड, फिर वाई। जेड और वाई में कैसे कंपेयर किया, माइनस आई, माइनस आई किस पे डिपेंड करता है, डिस्टेंस पे, डिस्टेंस जितना अधिक बढ़ेगा माइनस आई उतना कम लगेगा, ठीक है ना। तो जितना पास होगा एसिडिटी उतनी अधिक, लेकिन सबसे पहले क्या देखना है रेजोनेंस, ठीक है ना। अगर ये भी क्वेश्चन होता, यहाँ एस ओ थ्री एच कर देते, यहाँ एन एस थ्री प्लस और ऐसे करके एन एस थ्री प्लस, तो सबसे अधिक यहाँ ये, क्योंकि तीन मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम पे निगेटिव चार्ज। बात समझ गए? अरे बोल बेटा, सही है ना। तो एक्स फिर जेड फिर वाई, इन दोनों में क्या देखा हमने, डिस्टेंस। ठीक है बेटा, आप जीओसी को इसी लेवल तक रिवाइज करना और क्वेश्चन जितने होंगे उतने करना, फिर अपना अगला हाइड्रोकार्बन आएगा, इसी के साथ जुड़ो, इसको रिवाइज करो तो आपका काम सेट हो जाएगा भैया। और CLC आपके साथ है पूरी तरह से, लॉकडाउन में इतने मैटर दिए जा रहे हैं उतने आप करो, इसका फ़ायदा उठाइए और अगला चैप्टर की फिर तैयारी इसमें उसी के साथ करना, पॉज करना पहले, फिर देखना लिखना आगे, एकदम शानदार काम कर दो, ठीक है ना। Best ऑफ लक बेटा, thank you, अच्छा करो।